सो हे गाइस, स्वागत है आपका Medical Jankari में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे खांसी में उपयोग होने वाला सबसे अच्छा इंजेक्शन कौन सा है, क्या इसके फ़ायदे होते हैं, किस तरीके से लिया जाता है, क्या इसके नुकसान होते हैं। तो लास्ट तक वीडियो को देखते रहिएगा। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी हम नई वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले वीडियो का नोटिफिकेशन आप सबको मिल सके। देखिए, कई बार हमें कमेंट्स आते थे कि सर हम बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक्स का भी यूज़ कर चुके हैं लेकिन खांसी फिर भी नहीं जा रही है। वो चाहे कैसे भी खांसी हो, जैसे सूखी खांसी हो जाती है या बलगम वाली खांसी हो जाती है, कुकुर खांसी जिसको कहते हैं, जिसमें गला बहुत ज़्यादा दर्द या गला बहुत ज़्यादा आवाज़ करने लग जाता है। कभी कभी खांसी इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि आपके पेट में भी दर्द होना शुरू हो जाता है। तो आप इसमें इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले हम जानते हैं कि भैया खांसी होने के क्या क्या कारण आपको देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले तो बात करते हैं सूखी खांसी में। सूखी खांसी में ज़्यादातर कारण होते हैं लंग्स बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से या फिर वायरल वजह से। जैसे अभी मौसम चेंज होता है तो फिर उस समय भी खांसी आपको देखने को मिल सकती है। इसके साथ साथ ही जो अस्थमेटिक पेशेंट होते हैं, एलर्जिक पेशेंट होते हैं, जिनको डस्ट से एलर्जी है, पानी से एलर्जी हो जाती है, कभी गर्म पानी से एलर्जी हो जाती है, किसी खाने की वजह से एलर्जी हो जाती है, तो ज़्यादातर यही कारण होते हैं सूखी खांसी होने के। दूसरा आ जाता है आपका बलगम वाली खांसी के लिए। बलगम वाली खांसी का कारण भी यही होता है कि फ्लू फ्लू की वजह से हो जाता है, निमोनिया की वजह से, अस्थमा पेशेंट की वजह से, ब्रोंकाइटिस की वजह से, कोल्ड लगने की वजह से, जैसे ठंड वगैरह लग जाती है। कई बार क्या होता है कि आप बाइक्स वगैरह में जाते हैं, बहुत ज़्यादा ठंडा हो गया, उसके बाद आपने गुनगुना पानी या गर्म पानी, ठंडा पानी पी लिया तो एकदम से बलगम जो होता है गले में जमना शुरू हो जाता है। बहुत ज़्यादा दूध का भी आप यूज़ करते हो, दूध बराबर पीते रहते हो, ठंडा दूध पीते हो या उसमें कुछ नहीं मिलाकर पीते हो तो भी बलगम जमना स्टार्ट हो जाता है। इसके साथ साथ ही जैसे कि आप कभी ठंडा पी रहे हो, कभी गर्म पी रहे हो, तब भी आपके जो लंग्स में या गले में है वो बहुत ज़्यादा बलगम जो होता है जमना शुरू हो जाता है। तो ज़्यादातर यही कारण होता है, लेकिन मेनली जो कारण होता है बैक्टीरिया की वजह से ही देखने को मिल जाता है, जो आपके बलगम जो होता है बहुत ज़्यादा जमा देता है, जिसकी वजह से आपको कभी-कभी क्या होता है बहुत ज़्यादा सांस भी नहीं आती है, आप खांसी करते हो तो घर घर की आवाज़ आनी दोनों ही लंग्स में शुरू हो जाती है। तो ट्रीटमेंट करने से पहले सबसे पहले अगर आप किसी पेशेंट को चेक करते हो तो उनको चेक ज़रूर कर लीजिएगा, उनकी चेस्ट को ज़रूर चेक करें, जिससे बलगम वगैरह उनको पता चल सके कि है या नहीं है। कई बार क्या होता है पेशेंट तो खुद भी बता देता है, लेकिन आपका जो फ़र्ज़ है वो आपको एक बार ज़रूर से ज़रूर चेक करना चाहिए। वैसे इसमें कई सारी दवाइयाँ चलती है, जिसमें हम कोई भी दवाइयाँ एंटीबायोटिक्स का यूज़ कर सकते हो। अगर उनसे आराम नहीं हो रहा है तो आपने दवाइयाँ तो चलानी ही चलानी है, साथ में इंजेक्शन का भी यूज़ करना है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं उन पेशेंटों को क्या-क्या आपको बताना है, मतलब एक प्रिकॉशंस के तौर पर या कहें तो अपना घरेलू इलाज के तौर पर। सबसे पहली चीज़ स्टीम को लेना उनको बराबर बताइए। दूसरी चीज़, अगर आप ठंड में ये वीडियो देख रहे हो तो वार्म वाटर का यूज़ करें। तीसरी चीज़, ठंडी चीज़ों से बिल्कुल परहेज रखें। चावल, गोभी, आलू, जिन चीज़ों से उनको ठंड वजह से लग सकता है या बलगम और ज़्यादा जम सकता है। तो अब हम बात करते हैं कि कौन सा आपने इंजेक्शन जो है पेशेंट को देना है। इसमें आता है आपका amikacin इंजेक्शन, जो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर इंजेक्शन है और बहुत ही बढ़िया इसका रिजल्ट देखने को मिलता है। Amikacin के नाम से मिल जाता है, तो टॉप ब्रांड होगा, यहाँ पर आपको शो हो जाएगा, इजीली आपको मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा। या आपको 50 एम जी में, 100 एम जी में, 250 एम जी में एंड 500 एम जी में मिल जाता है। तो हम एडल्ट के हिसाब से बात करेंगे इस वीडियो में। ये बेसिकली एक अमीनोग्लाइकोसाइड बैक्टीरियल इन्फेक्शन के ग्रुप के साथ देखने को मिल जाता है। ये करता क्या है, काम कैसे करता है, ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन के प्रोटीन संश्लेषण को ब्लॉक कर देता है, जिससे क्या होता है कि बैक्टीरिया वहीं पर समाप्त हो जाते हैं या बैक्टीरिया को ख़त्म करने में इसका यूज़ किया जाता है। मुख्यतः इसको एंटीबायोटिक के ग्रुप में रखा जाता है, लेकिन बैक्टीरियल इन्फेक्शन में ही सारे एंटीबायोटिक्स होते हैं वो काम करते हैं। ये दोनों ही खांसी में काम करेगा, जैसे कि सूखी खांसी में और बलगम वाली खांसी में। साथ ही साथ जैसे कि बहुत ज़्यादा किसी को वीट हो रहा है, यूजेस पे हम यही बात करेंगे कि श्वसन मार्ग संक्रमण में काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। इसके साथ साथ निमोनिया कंडीशन में, ब्लड इन्फेक्शन की कंडीशन में भी इसका यूज़ किया जाएगा, जो इसके अन्यथा यूज़ है, जैसे कि कभी जल गया है, चोट लगी है, बोन का फ्रैक्चर हो गया, बोन में घाव हो गया, जोड़ों में घाव हो गया, किसी भी घाव या फोड़ा फुंसी हो गया, उसमें मवाद बन रहा है तो उसको सही करने में भी इसका यूज़ किया जाता है। स्किन में रैशेस भी हो रहे हैं या फिर किसी प्रकार से कोई कंडीशन हो रही है, और फीवर की कंडीशनों में भी इसको लिया जाता है, जैसे कि टाइफाइड फीवर वगैरह में भी इसको बेस्ट यूज़ देखने को मिल जाता है। और भी कई प्रकार के इसके फ़ायदे होते हैं। वैसे तो खांसी में कई सारे एंटीबायोटिक्स और भी आते हैं, लेकिन ये इंजेक्शन काफ़ी अच्छा है और काफ़ी बढ़िया है। आप इसको I am और आई वी दोनों प्रकार से लिए ले सकते हैं। टू एम एल की वाइल में मिल जाता है, तो ईजी टू यूज़ हो जाता है आपको लगाने के लिए। डोजेज होते हैं इसकी, जो एडल्ट की डोज है 500 एम जी, आप इसको दिन में दो बार लगा सकते हैं, लेकिन एक ही बार काफ़ी सही हो जाता है। दूसरी चीज़ साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो मितली होना, उल्टी होना, बेचैनी जैसी कंडीशनें हो सकती है, ऐसा कंपलसरी नहीं हो। अगर किसी पेशेंट को ऐसा होता है कि जैसे चक्कर आते हैं इंजेक्शन लगाने के बाद, उसको डाइल्यूट करके आपने लगाना चाहिए। जो स्टिल वाटर आते हैं, जैसे टू एम एल का इंजेक्शन है तो दो एम एल उसमें डाइल्यूट स्टिल वाटर डालकर आप पेशेंट को डायरेक्ट लगा सकते हैं, या फिर आई वी दे सकते हैं या फिर I am दे सकते हैं। प्रिकॉशंस की बात करें तो प्रेगनेंसी के दौरान इसको नहीं देना चाहिए, और कुछ जो बेबी फीडिंग मदर वगैरह होती है उनको भी नहीं देना चाहिए। अगर किसी को अमीनोग्लाइकोसाइड इंजेक्शन से एलर्जी होता है उनको नहीं देना चाहिए। साथ ही साथ जिस पेशेंट को आप दे रहे हो, सपोज उसको अगर यूरिन पास करने का मन हो रहा है तो उसको यूरिन पास करने के बाद ही इंजेक्शन को लगाना चाहिए। किसी का किडनी का इन्फेक्शन है तो उसको लेने से पहले डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करना चाहिए, या फिर आपको अगर नॉलेजेबल है तो अच्छी बात है, लेकिन किडनी वाले को थोड़ा इससे प्रिकॉशंस ही रखने चाहिए। इस दवाई के साथ इंजेक्शन का लगाने के बाद आपको पानी का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन जो होता है पेशेंट को करवाना चाहिए, या फिर अगर आप नॉर्मल व्यूअर है तो उनको भी ये करवाना चाहिए। तो गाइज़ ये था कुछ आज के इस वीडियो का टॉपिक, जिसमें खांसी के लिए बेस्ट एंटीबायोटिक हमने बताया है। काफ़ी बेस्ट रिजल्ट मिलेगा, आप इसको डेली लगा सकते हैं, दिन में एक बार चार से पाँच दिन तक आप इसको यूज़ करवा सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए वीडियो को। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay bye, tata and thank you for watching.